Hey everyone, welcome back to my channel, मैं हूँ अननी, आप सभी को स्वागत करती हूँ मेरे चैनल में, आशा करूँ कि आप सब बहुत अच्छे हो, तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रहा है हूँ, तीन ऐसे सीम्टम जो एक महिलाव को बता देगी कि आप जरूर प्रेगनेंट हो चुके हो तो यह मिस्ट प्रियर्ड यानि आपके जो प्रियर्ड है आने वाले है वो नहीं आएगी, वो होने के पहले, पिफोर मिस्ट प्रियर्ड अगर यह तीन सीम्टम आपको हो रही है, तो जरूर आप रेगनेंट हो चुके हो, वीडियो को स्किप मत किजिएगा, क्योंकि पहले सिम्टम होगी, बिफोर मिस्ट प्रियर्ड यानि आपके प्रियर्ड अभी तत नहीं आये है, जो डेट है, वो नहीं आये है, आप लोग प्लान किये हो और आपका यह अन्प्लान प्रिगनेंसी है, तो आपको कैसे पता चलेगी, तो इससे आपको कुछ सुबिधाय म होगी, पेन, इंप्लेंटेशन पेन जिसको कहते हैं, तो अप्टर कंसेप्शन आपको एक पेन मैसर सोगी, 6-12 देस के बाहर अपके कंसेप्शन हुआ है, 14 दिन पे या 6-12 दिन के बाद या आपको 20-26 दिनों के बाद यह सिगनल सिम्टम दिखाई देगी, जो है इंप्लें होगी, लेकिन एक दमißtने के हिससे में होगी, तो हम कुछ भी चुक रहे है, यह साहिए है, जरूर आपको लॉपढ़ जारा होगी हैं आपके इंटिर Num कर आपके बलोर मीदा हो एक सब्सक्राइब लाओ चुणते परेंबी का आएं लगा विए इस पारण हो पेंट ही है इम इंटे Creator है आपके साथ शीयर ये symptom हो रही है, तो ये एक तब एक मेन symptom होती है before mist period, और ये 20-26 दिनों के अंदर ही होती है Next, आपको breast sore and tenderness हो सकती है, तो इसे भी ध्यान में रखिए, अगर आपके period mist होने के पहले ये symptom हो रही है, तो जरूर आप pregnant हो चुकी हो, तो ये हर्मोन के बज़े से हो रही है, आपके शरीद में ACG हर्मोन निकाल रही है, जिसके कारण ये breast में पहले bit करती है, तो मैलो के शरी इसके उपर इसका पहले effect दिखाती है, ACG हर्मोन जब निकालती है अमारे शरीव में से, तो breast में ये असार दिखाती है, अगर आपके breast में हलका सा pain है, बहुत ही ज्यादा पहले से नरम हो चुका है, और आपको बहुत ज़दा sensitive मैसूस हो रही है, breast को लेकर और भारी सा लग तो चरूर आप pregnant हो चुके हो अगर पहले आप unprotected relation में थे, next and last point में आते हैं, तो यह है frequently urination, यह थोड़ा सा notice किजिएगा, आपके साथ shear हो रही है, conception होने के बाद ही तुरंद आपके शरीर में blood flow increase हो रही है, blood circulation process increase हो रही है, और आपके जो कितनी है, वो blood को ज्यादा filter करने में लग रही है, और वेस्टेस जो चीजे है हमारे शरीर में blood के अंदर रहती है, उसे filter करने में best है, प्रुषब लगने का tendency बहुत बढ़ बढ़ आ सकती, आपको बातरूम ज्यादा बार यूस करना पड़ रही है, तो यह 3 point एक महिलाव को हो रही है, before mist freer, freer mist होगा या आपको पता नहीं है, लेकिन यह 3 symptom आपको दिखाई दे रही है, 3 lection आपको दिखाई दे रही है, तो जरूर आप pregnant हो चुके हो, अगर आप pregnancy को continue करना चाहते हो, तो थोरा सा patience रखनी होगी, उसके बाद आप pregnancy टेस्ट कर बादीजिए, अगर आपके date mist हो जाए तो, और आप चाहते हो, प्रिग्नेसी रखने के लिए सबको प्रिग्नेसी टेस्ट करना पड़ेगा, अगर आपको positive आए तो आगर आप नहीं चाहते हो, तो भी आपको patience रखना होगा, date आए, उसके बाद आपको जाके pregnancy टेस्ट अरबानी होगी, अगर आप नहीं चाहते हो, प्रिग्न सेक्शन लाके मुझे बताना मन भूलिएगा, तो चले आज के लिए इतना ही, आप से फिर मिलती हूँ, नेक्ष्ट कोई वीडियो को लेकर तब तक करी तटा होगा, stay healthy, stay happy, thank you.